हमेरपूर जिले में बीतो दिनों ही सिटी फॉरेस्ट पार्क में अपने दोस्त के साथ घूमने गई लड़की को निर्वस्त कर उसकी पिटाई करते हुए हैवानियत का वीडियो वारल किया था अब सातो आरोपियों के घरों पर बुल्डोजर चला दिया गया पुलिस के अनुसार गृफतार कर जेल भेजे गये सात आरोपियों ने अवैद अतिक्रमड किया हुआ था नमस्कार मेरा नाम है शिवंकुश्वाहा और आप देख रहे हैं दा खबरदान न्यूर उत्तर प्रदेश के हमीरपुर जिले में आज पुलिस और प्रसासन ने सिटी फॉरेस्ट पार्क में लड़की के साथ हैवानियत कर उसका वीडियो वारल करने वाले सात आरोपियों के घरों पर बुल्डोजर चला दिया इन सातों आरोपियों के अवैद अजिक्रमड को ढाया जा रहा है पुलिस के अनुसार गृफतार कर जिल भेजे गे सात आरोपियों ने अवैद अजिक्रमड किया हुआ था बता दें इन सातो आरोपियों ने बीते दिनों ही सिटी फॉरेस्ट पार्क में अपने दोस्त के साथ घूमने गई लड़की को निर्वस्त कर उसकी पिटाई करते हुए हैवानियत का वीडियो वारल किया था यह सभी सातो अपराधी जेल में बंध हैं और उनके घरों के अवैद मिर्माड पर नगरपालिका और पुलिस की टीम ने बुल्डोजर चला दिया है पुलिस ने बताया कि हमीरपुर में 16 अगस्त को हैवानियत की एक वारदात हुई थी यहां एक यूबती के साथ सिटी फॉरेश्ट इलाके में आधा दर्जन यूबकों ने हैवानियत करते हुए उसका वीडियो बनाया था और उसे वारल किया था जिस पर पुलिस ने कारवाही करते हुए आठ आरोपियों के ग्रिफतार कर जेल भेज दिया था जबकि अभी भी कुछ फरार है हमीरपूर प्रशासन ने हैवानियत की वारदाद करने वाले उनारोपियों की प्रॉपल्टी को चेक कराया तो सातो आरोपियों द्वारा अवैद अधिक्रमड किया हुआ पाया गया हमीर पूर प्रसासन ने हैवानियत की वारदात करने वाले उन आरोपियों की प्रॉपर्टी को चिक कराया तो सातो आरोपियों द्वारा अवयाद अधिक्रमण किया हुआ पाया जिसको ध्वस्त करने के लिए आज सुबे से ही पुलिस और प्रसासन बुल्डोजल लेकर कि बाधिस करते हैं सहुपियों पॉर्टी.